नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज राजगुरु और आपका एक बार फिर से स्वागत है ब्रजेश्वर SUCCESS MANTRA में। आज हम बात करेंगे भारतीय भूगोल की, तो इंडियन Physical Geography का आज हम टॉपिक लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो ये रहा भारत का मैप। तो चलिए शुरू करते हैं भारत की ज्योग्राफी के बारे में। तो भारत को बिल्कुल दो भागों में बांटने वाली एक इमेजिनरी लाइन है जिसे बोला जाता है कर्क रेखा, और यह स्थित है साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में। तो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में स्थित कर्क रेखा गुजरती है भारत के आठ राज्यों से, और ये आठ राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इन आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा, और अब भारत दो भागों में बट जाता है, एक उत्तरी भारत और दूसरा प्रायद्वीपीय भारत। तो प्रायद्वीप जमीन का एक ऐसा टुकड़ा जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है। तो ये पूरा प्रायद्वीपीय भारत है। इस साइड अगर बात की जाए पूरब में, तो यहाँ पर स्थित है बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल जिसे बोला जाता है। जबकि प्रायद्वीपीय भारत के ठीक पश्चिम में है अरब सागर और इसके ठीक दक्षिण में है हिंद महासागर। तो ये वाला पोर्शन जो आप देख रहे हैं यह है हिंद महासागर और यहाँ पर है श्रीलंका। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो ये वाला पोर्शन है इसे बोला जाता है मन्नार की खाड़ी। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में स्थित है मन्नार की खाड़ी, यानी प्रायद्वीपीय भारत के ठीक दक्षिण में है मन्नार की खाड़ी इंडिया और श्रीलंका के बीच में। तो बात करें प्रायद्वीपीय भारत के पूर्वी तट को, तो इस तट को बोला जाता है कोरोमंडल तट। तो इस तट को बोला जाता है कोरोमंडल तट, और कोरोमंडल तट भारत के चार राज्यों से होकर गुजरता है। यहाँ पर है वेस्ट बंगाल, यहाँ पर उड़ीसा, यहाँ पर है आंध्र प्रदेश और यहाँ पर तमिलनाडु। तो भारत के पूर्वी तट को बोला जाता है कोरोमंडल तट, जबकि ये भारत का पश्चिमी तट और इसे दो भागों में तोड़ा जाता है। तो केरल से गोवा के बीच में इस तट को बोला जाता है मालाबार तट, जबकि इससे ऊपर गुजरात तक इसे कहा जाता है कोंकण तट। तो पश्चिमी तट को दो भागों में बांटा जाता है, मालाबार तट और कोंकण तट। तो मालाबार तट का हिस्सा है यहाँ पर केरला और ये कर्नाटका, जबकि गोवा, महाराष्ट्र और गुजरात ये हिस्सा है कोंकण तट का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत के कुल नौ राज्य हैं जिनकी अपनी तटरेखा है, और भारत की कुल तटरेखा की लंबाई है 7,516 किलोमीटर, और इन सभी में गुजरात की सबसे लंबी तटरेखा है। अब बात कर लेते हैं भारत की कुछ एक अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की। तो यहाँ पर आप देखिए भारत के ठीक पश्चिम में है पाकिस्तान। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो रेखा खींची गई उसे बोला जाता है रेड क्लिफ रेखा, और ये खींची गई थी उन्नीस में। और कर्नल रेडक्लिफ ने 45 दिन के अंदर इस रेखा का निर्धारण किया था, जबकि यहाँ पर बात करें पूर्वोत्तर भारत के ठीक ऊपर मौजूद है चीन यानी कि चाइना, और इंडिया और चाइना के बीच में खींची गई थी मैकमोहन रेखा 1914 में। तो इंडिया और चाइना के बीच में मौजूद है मैकमोहन रेखा। अब यहाँ पर बात करें तो वेस्ट बंगाल के ठीक पूरब में है बांग्लादेश, जिसे पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था और यह अस्तित्व में आया था उन्नीस सौ बहत्तर में। तो भारत और बांग्लादेश के बीच में यदि बात की जाए तो बांग्लादेश भारत के साथ सर्वाधिक सीमा साझा करता है और बांग्लादेश भारत के साथ बनाता है सीमा चार हजार छियानवे किलोमीटर। तो बांग्लादेश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाला देश है और इसे बोला जाता है तीन बीघा कॉरिडोर। तो तीन बीघा कॉरिडोर भारत और बांग्लादेश के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा। और यदि अब यहाँ पर बात करें तो ये वाला देश है म्यांमार। तो भारत के ठीक पूरब में है म्यांमार और यहाँ पर बात करें तो ये वाला देश उत्तर में है नेपाल, जबकि यहाँ पर ये देश, इसे बोला जाता है लैंड ऑफ थंडरबोल्ट यानी कि भूटान। तो ये भारत के कुछ प्रमुख देश और यहाँ पर उत्तर पश्चिम में एक और देश जिसका नाम है अफगानिस्तान। तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो सीमा रेखा है उसका नाम है डूरंड रेखा और डूरंड रेखा खींची गई थी 1893 में। तो डूरंड रेखा मूलतः भारत और अफगानिस्तान के बीच में खींची गई थी, लेकिन यदि आज की डेट में बात की जाए तो डूरंड रेखा मौजूद है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच। तो यह है भारत की कुछ एक अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं। अब बात करेंगे बंगाल की खाड़ी में मौजूद भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह अंडमान और निकोबार की। तो अंडमान और निकोबार बंगाल की खाड़ी में स्थित है और अंडमान को निकोबार से अलग करता है 10 डिग्री चैनल। अब दूसरी तरफ पश्चिम में बात करें तो यहाँ पर अरब सागर में स्थित है लक्षद्वीप आइलैंड्स। तो यह है भारत की कुछ एक फिजियोग्राफिकल फीचर्स। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो और यदि आपको सच में हमारी वीडियोस पसंद आती है तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।